नमस्कार दोस्तों आज हम इस वीडियो में शाउमी रेड्मी नोट 10 प्रो वर्सस अंफिनिक्स 08 आई का फुल डेप्थ कंपारिसन करने वाले हैं इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दुसरे स्मार्ट फोन की जानकारी भी आपको वीडियो के लास्ट में देंगे सबसे पहले बात करते हैं दोनों फोन के डाइमेंशन की दोनों फोन की लेंथ की बात करें तो रेड्मी नोट 10 प्रो में 6.48 इंच जबकि अन्फिनिक्स 08 आई में 6.64 इंच की लेंथ मिलती है Width की बात करे तो Redmi Note 10 Pro में 3 इंच जबकी Infinix 08i में 2.99 इंच की Width मिलती है जोकी सेम जैसी ही है बात करें थिकनेस की तो Redmi Note 10 Pro में 0.32 इंच जबकी Infinix 08i में 0.35 इंच की थिकनेस मिलती है जोकी Redmi Note 10 Pro से ज्यादा है अब बात करते है weight की तो Redmi Note 10 Pro में 192 grams जबकि Infinix 08i में 210.5 grams का weight देखने को मिलता है जो की Redmi Note 10 Pro से ज्यादा है तो चलिए अब हम display को compare करते हैं Display type की बात करें तो Redmi Note 10 Pro में Super AMOLED जबकि Infinix 08i में XLCD की display मिलती है Display type की बात करें तो दोनों phone में same ही Redmi Note 10 Pro में 20 ratio 9 जबकि Infinix 08i में 20.5 ratio 9 मिलता है Display size की बात करें तो Redmi Note 10 Pro में 6.67 inches जबकि Infinix 08i में 6.85 inches मिलती है Display resolution Redmi Note 10 Pro में 1080 by 2400 और Infinix 08i में 1080 by 2460 मिलता है Screen to body ratio Redmi Note 10 Pro में 85.8 प्रतिशत जबकि Infinix 08i में 87.04 प्रतिशत मिलता है बात करें PPI density की तो Redmi Note 10 Pro में 395 pixel प्रतिश जबकि Infinix 08i में 392 pixel प्रतिश मिलती है अब देखते हैं display के अन्य features यानि विशेशता है की जो की mobile phone का महत्वपून हिस्सा है अब बात करते हैं सबके पसंदीदा features camera की दोस्तों सबसे पहले बात करें man camera की तो Redmi Note 10 Pro में 4 camera देखने को मिलता है जिसमें की wide angle primary camera, ultra wide angle camera, macro camera और आखिर में depth camera देखने को मिलता है और Infinix 08i की बात करें तो इसमें भी हमें 4 camera देखने को मिलता है जिसमें की primary camera, ultra wide angle camera, depth camera देखने को मिलता है बात करें video camera की तो दोनों phone में 8 different type के features मिल जाते है अब बात करें front camera यानि की selfie camera की तो Redmi Note 10 Pro में single camera देखने को मिलता है जिसमें की 6 different features मिलते है और Infinix 08i में dual camera देखने को मिलता है जिसमें 5 different features मिलते है अई अब बात करते हैं hardware के बारे में जिसमें हम CPU, GPU, RAM की information देखते है hardware में सबसे पहेले CPU जो की speak के हिसाब से देखा जाये तो phone में सबसे important part है उसकी details देखते है GPU की बात करें तो Redmi Note 10 Pro में Adreno 618 जबकी Infinix 08i में Mali G76 MC4 मिलता है चिप सेट की बात करें तो Redmi Note 10 Pro में Qualcomm Snapdragon 732G और Infinix 08i में Mediatek Helio G90T मिलता है बात करें RAM की तो Redmi Note 10 Pro में 6 GB जबकी Infinix 08i में 8 GB मिल जाती है बात करें internal memory जिसको हम storage भी कहते हैं वो Redmi Note 10 Pro में 64 GB जबकी Infinix 08i में 128 GB मिलती है expandable memory की बात करें तो Redmi Note 10 Pro में up to 512 GB जबकी Infinix 08i में up to 256 GB है operating system की बात करें तो Redmi Note 10 Pro में Android V11 जबकी Infinix 08i में Android V10 की देखने को मिलती है बाटरी Redmi Note 10 Pro में 5020 mAh जबकी Infinix 08i में 4500 mAh देखने को मिलती है अई अब main feature को देखते हैं colors की बात करें तो Redmi Note 10 Pro में 3 colors जबकी Infinix 08i में 2 colors option मिलते है सब information देखने के बाद बात करें price की तो Redmi Note 10 Pro की 17,857 रूपीस जबकी Infinix 08i की 14,999 रूपीस देखने को मिलती है दोस्तों अब बात करते हैं plans and cons यानि की फायदे और नुकसान की तो दोनों phone में 4 फायदे और 0 नुकसान देखने को मिलता है अब बात करें है रिजल्ट की तो डिस्प्ले में Redmi Note 10 Pro आगे है में कैमरा में Redmi Note 10 Pro आगे है फ्रंट सेल्फी कैमरा में दोनों phone सें ही है परफॉर्मेंस में Redmi Note 10 Pro आगे है इंटर्नल मेमरी में Infinix 08i आगे है दोस्तों अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे phone को भी देख लेते हैं पहले competitor phone की बात करें तो उसमें Xiaomi Redmi Note 10 है जो की 12,499 रुपे में मिलता है दुसरा Realme 7 Pro है जो की 17,599 रुपे में मिलता है तीसरा Realme 8 है जो की 13,999 रुपे में मिलता है और लास्ट competitor phone की बात करें तो उसमें Realme 8 Pro है जो की 17,999 रुपे में मिलता है और ये सारे phone की details आपको description में मिल जाएगी दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है ये आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज लाइक करना मत भूलना